Hello students, welcome to Geometry Defence Academy. तो sainik school Rewari, Sainik school Rewari कहाँ का है? sainik school Rewari हरियाणा का है। हरियाणा वैसे तो बहुत छोटा सा राज्य है, लेकिन हरियाणा में टोटल 33 सरकारी सैनिक स्कूलों में से 2 sainik school है भाई। अगर देखें हरियाणा जो राज्य है बहुत छोटा राज्य है, जहां बड़े बड़े राज्यों के हिस्से में एक एक sainik school है, लेकिन हरियाणा के हिस्से में दो हैं, दो sainik school है, रेवाड़ी और कुंजपुरा। पूरे भारत में मैं बार बार बताता हूँ 33 sainik school है, क्योंकि पेरेंट्स को यहाँ पे अब कंफ्यूजन बन चला है, क्योंकि प्राइवेट सैनिक स्कूलों की एक फौज की एंट्री हुई है, 40 के आसपास आ गए, 100 का टारगेट है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। तो ऐसे में पेरेंट्स को ये क्लियर पता होना चाहिए कि सरकारी sainik school बिल्कुल अलग है, जिनको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया रन करती है, और बाकी प्राइवेट sainik school जो जिनको केवल मान्यता सैनिक स्कूल सोसाइटी देती है, बाकी सारा काम प्राइवेट जो स्कूल नॉर्मल पब्लिक स्कूल जैसे होते हैं वो ऐसे ही है। ठीक है, तो कट ऑफ की सीरीज है, और कट ऑफ क्यों जरूरी है? 28 जनवरी को होने वाले पेपर में आपको अगर ये पहले ही पता होगा कि कितने नंबर पर आपको सरकारी sainik school मिल जाएगा, तो फिर वो जो एक कंफ्यूजन की स्थिति रहती है वो पहले ही समाप्त हो जाएगी। फिर उसमें आप बिल्कुल एकदम क्लियर रहेगा आपको कि मुझे नेक्स्ट ईयर की तैयारी करनी है, मुझे 9th की तैयारी करनी है, या 9th वाले बच्चों का अपने 10th की तैयारी करनी है। तो वो कनंड्रम जो एक केओस है, तो वो आपकी जो डोल्ड्रम सिचुएशन है वो बिल्कुल एकदम खत्म हो जाएगी। ठीक है भाई, चलिए कक्षा 6 और कक्षा 9 की ऑफिशियल कट ऑफ। एक ये भी तरीका है, जिन बच्चों की डेट ऑफ बर्थ 1 अप्रैल 2013 के बाद की है और 1 अप्रैल 2010 के बाद की है, कक्षा 9 के लिए ये है और ये कक्षा 6 के लिए, उनको भी बिल्कुल एकदम श्योर होना है अपने सिलेक्शन के लिए, तो फिर हमारी एकेडमी में आ जाइए। हॉस्टल की बात कर रहा हूँ, आप हमें 10 महीने देंगे, मैं आपको 110% सिलेक्शन दूंगा। ये हमारी एकेडमी, हमारा स्टाफ, हमारी टीम, उसकी प्रतिबद्धता है। हमारी टीम 1 to 1 बच्चे पे काम करती है। 100 वैकेंसी है इस बार हमारे यहाँ पे। टोटल सीट्स कितनी है? 100, और हमारी टारगेट है 100 को 100 को सिलेक्शन कराना। लाइव क्लास भी आप हमसे जुड़ सकते हैं। अगर आप लाइव क्लास में खुद घर पे आप डिसिप्लिन्ड है तो लाइव क्लास से बेस्ट ऑप्शन नहीं मानता भाई मैं। अगर बच्चा घर खुद इतना ईमानदार है, खुद वो 3-4 घंटे डेली देने को तैयार है, तो घर से ही आपके सारे पेपर क्रैक हो जाएंगे, घर से ही। हॉस्टल भी ज्वाइन करने की आवश्यकता नहीं है, पर लेकिन आपको वहाँ सीरियसनेस दिखानी होगी। इसी नंबर पे कॉल करके आप लाइव क्लास के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। तो ये है राउंड 1। राउंड 1 किसका? क्लास 6। ठीक है भाई, क्लास 6। अगर आप देखें रेवाड़ी हरियाणा तो 252 होम की बात चल रही है, ओबीसी 246, 226 एससी कैटेगरी और 259 है अनरिजर्व कैटेगरी, 259 अनरिजर्व।
गर्ल्स कैटेगरी में पहली जो कट ऑफ 267 है और यहाँ पे 253 है और 258 है ओबीसी में, तो काफी ऊपर कट ऑफ है पहले राउंड की। फिर अदर स्टेट से बात करें तो दिल्ली से 249 हो गया एससी कैटेगरी में, ये डिफेंस कैटेगरी में 269, अनरिजर्व में 270, तो ये अलग अलग कट ऑफ है बिहार से, ठीक है। फिर यहाँ पे अगर आप देखें तो अदर राज्य की ये सारी कट ऑफ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे उत्तर प्रदेश है तो उत्तर प्रदेश में भी अनरिजर्व से 264 कट ऑफ है, 264, ठीक है, 264 और 267 है डिफेंस से। तो इस तरह से आपको कट ऑफ का ध्यान रखना है, ठीक है भाई। ये रहा सारी क्लियर हो गया। चलिए राउंड 1 हो गया, राउंड 2 पे आते हैं। राउंड 2 में अगर देखें तो 243 डिफेंस पे, 244, 206 और 252, ये होम स्टेट है, देखो होम लिखा भी होम सारा, ठीक है, होम स्टेट। और 213 किसमें, एससी कैटेगरी में है, और 260 है आपका अनरिजर्व में गर्ल्स में, ठीक है, अनरिजर्व कैटेगरी में गर्ल्स में 260, क्लियर। लेकिन ये अदर स्टेट की है। अदर स्टेट में देखें तो उत्तर प्रदेश अनरिजर्व 260 पे आ गई, उत्तर प्रदेश ओबीसी 252, फिर 260, 260, 252 डिफेंस, ये आपका अदर अलग मध्य प्रदेश से, झारखंड से, बिहार से, आंध्र प्रदेश से। आप एक बात पाएंगे, बिहार की कट ऑफ हमेशा ज्यादा रहती है, चाहे खुद के राज्य में हो या अदर स्टेट में हो, ठीक है। मेरा ऐसा विश्वास है, मुझे ऐसा लगता है जब से मैं देखो हम भी देखते हैं, क्लोज नजर रहती है हमारी भी, बिहार के बच्चे सबसे ज्यादा एजुकेशन के कीड़े हैं, ठीक है। हावेवर एक सच्चाई ये भी है, मुझे इस पर यकीन नहीं होता हालांकि, जो पॉपुलेशन सेंसस 2011 आया था उसमें सबसे कम पढ़ा हुआ राज्य बिहार को बताते हैं, वो सबसे कम पढ़ा हुआ राज्य बिहार आता है उसमें। मुझे नहीं समझ में आता वो कैसे आता है कैसे नहीं, अलग ही एक क्या क्राइटेरिया है, लेकिन सबसे कम लिटरेसी रेट पूरे भारत में बिहार की है। और जब मैं नंबर देखता हूं तो सबसे ज्यादा बिहार के, जैसे आरआईएमसी का रिजल्ट है तो आरआईएमसी में 6-7 बच्चों ने बिहार के ने क्वालिफाई किया, पूरे पूरे भारत से 21 बच्चों ने पास किया क्वालिफाई, लेकिन उसमें 6 बच्चे बिहार के हैं। ये कैसा है भाई, मुझे कुल मिला के या तो पॉपुलेशन, मुझे तो देखो मैं अपनी अपनी इंडिविजुअल राय बताऊं तो मुझे वो पॉपुलेशन सेंसस में ही कुछ गड़बड़ लगती है, <laughs> ये मेरा तो मानना है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं कक्षा 9 की, क्लास 9 की। 330 हरियाणा में 332 ओबीसी, 296, 356, 334, तो 356 जा रही है, ठीक है, क्लियर। ये 9th की हो गई। अदर स्टेट 368, बिहार 374, 372, 400 में से है भाई ये, ठीक है, 360, 372, 400 में से 9th की कट ऑफ कितनी है, 400 में से, ठीक है, 400 में से है 9th की कट ऑफ, ठीक है। 9th में बहुत तगड़ा कंपटीशन है, बहुत ज्यादा तगड़ा।
आप राउंड 2 पे आइए, 326, 328, 292, 344, ठीक है। ये हो गया आपका क्या, डिफेंस कैटेगरी, OBC, SC और 344 पे आई। और अदर स्टेट पे अगर देखें तो 338 OBC, unreserved में उत्तराखंड 356, 358। तो ये फिर उसके बाद में कुछ वेटिंग भी लगती है, तो मुझे ऐसा लगता है 325 बाद में वेट बहुत 10-12 वेटिंग के बाद आती है वो 325, ये नहीं शुरू में तो आ जाती है ना ना, बहुत 15 के आसपास वेटिंग लगती है, 14-15 वेटिंग के बाद जो फाइनली 9th की कट ऑफ लास्ट ईयर पहुंची थी वो पहुंची थी 325। अभी तो ये 356, 338 यहाँ पे घूम रही है भाई, ठीक है, 362, अभी तो ये बहुत ऊपर तैर रही है, बाद में वो निकल के आती है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे भी तो राउंड 3 में अगर देखें तो 354 देखो उत्तर प्रदेश, 346 डिफेंस राजस्थान से, 356 बिहार से अनरिजर्व, और होम स्टेट से देखो अभी भी 340 है, ठीक है, अनरिजर्व में, और 326 है आपका डिफेंस में। तो आप ये समझिए कि बाद में जो कट ऑफ बिल्कुल एकदम, इसीलिए मैं बार बार कहता हूं कि 325 का स्कोर एक ऐसा है कि आपको वेटिंग वगैरह में कहीं हाथ लग जाएगी, राउंड में तो भूल ही जाओ, राउंड में तो आप मान के चलो कि 340 नंबर निकल के आ रहा है भाई, 340 प्लस, लेकिन वेटिंग वेटिंग का जो बाद में चक्कर बनता है उसमें आपको हाथ लग जाएगा मामला ये वाला। क्लियर? तो चलिए, तो ये राउंड का मैंने दिखा दिया। हॉस्टल के थ्रू आपको बिल्कुल एकदम सिलेक्शन लेना है तो एक ऐसी एकेडमी जो आपको बिल्कुल गारंटीड सिलेक्शन देती है, बट टाइम आपको देना होगा। देखो आपको मुझे 10 महीने हमारी टीम को देने होंगे, आप हमें 10 महीने दिए, हम 110% सिलेक्शन देंगे। 10 मंथ, 10 मंथ कैसे? 1 मार्च से हमारी क्लास स्टार्ट हो जाएगी विदाउट एनी डिले। 1 मार्च का मतलब 1 मार्च, ठीक है। डेट ऑफ बर्थ आपकी 1 अप्रैल 2013, ये कक्षा 6, और 1 अप्रैल 2010 ये कक्षा 9, ये आपका होना चाहिए, तब आपको एलिजिबल है कक्षा 9 के लिए और कक्षा 6 के लिए। इस नंबर पर आप कॉल करके प्रॉपर इन्फॉर्मेशन ले लीजिए। लाइव क्लास के थ्रू अगर आप तैयारी करना चाहें RIMC, RMS, Sainik school, UP Sainik school, तो आप ये नंबर दिया गया नंबर, इस पर आप कॉल करके प्रॉपर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। लाइव क्लास भी मैं मानता हूँ बेस्ट है, बस शर्ते आपको खुद में डिसिप्लिन लाना होगा लाइव क्लास में। देखो अकेडमी में तो क्या होता है भाई, बच्चों को 7-24 घंटे टीचर रहते हैं और उनको होमवर्क वगैरह कराया जाता है, ठीक है, कई बार पनिश भी किया जाता है अगर बच्चा नहीं करता, लेकिन घर पे बच्चा खुद का मालिक खुद है, ठीक है, उसकी मर्जी है। तो ऐसे में उसका खुद का डिसिप्लिन होना बहुत जरूरी है, बहुत ज़्यादा जरूरी है। इसीलिए लाइव क्लास में जिस बच्चे के नंबर आते हैं तो बहुत अच्छे आते हैं, और फिर जब कहना फेल होता है तो बुरी तरह से फेल होता है, क्योंकि जो बच्चा खुद सीरियस है भाई वो तो देखो मैं कहता हूँ लाइव क्लास से तो अच्छा कुछ है ही नहीं। फिर हमारी अकेडमी में 100 सीट है इस बार और 90% से ज़्यादा सिलेक्शन रेशो है। बशर्ते आपका 1 अप्रैल 2013 और 1 अप्रैल 2010 ये डेट ऑफ बर्थ होनी चाहिए। कक्षा 6, ये कक्षा 9, 1 मार्च से क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी प्रॉपर। 10 महीने का लगभग समय होता है, उसमें हम आपको 110% सिलेक्शन देते हैं। किसमें? rastriya military school में, sainik school में, यूपी sainik school में। sainik school जब मैं बोलता हूँ तो सरकारी sainik school की बात करता हूँ, ठीक है। पता चला आपको लॉलीपॉप में दे दूँ प्राइवेट sainik school का, ऐसा कुछ भी नहीं है। क्लियर? चलिए, thank you students, thank you friends.